हेलो दोस्तों स्वालत है का मेरी इस वीडियो में आज मैं आपको बताऊँगा कि पावरपेंट क्या होता है और हम इसे कैसे स्टाट करते हैं कि पावरपेंट क्या होता है और हम इसे कैसे स्टाट करते हैं मैं आपको साथी यह भी बताऊँगा कि कि कैसल टूल बार रिबन बार और स्लाइट पैंट का हम कैसे प्रयोग करते हैं तो सबसे पहले जानते हैं कि पावरपेंट का हम कहां का इस्तमार करते हैं तो पावरपेंट का इस्तमार सबसे ज्यादा स्कूलों में, आफिसे में, रैमिनार में प्रोजेक्ट को प्रजेक्ट को प्रजेंट करने के लिए के जाता है तो हम जानते हैं powerpoint open कैसे करते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपने start button या window button पर जाना है वहाँ जाके आपको powerpoint पर click करना है तो ये देखे आपका powerpoint open हो गया है left side में आपको कुछ files के name दिखाई देंगे नाम दिखाई देंगे ये वो files होती हैं जिन पर आपने पहले काम किया है जिससे कि उन files को आपको ढूणना नहीं पड़ेगा वो आपको easily यही से available हो जाएं उसके बाद right side में आप देखेंगे यहाँ पर कुछ templates दिखा रहा है predefined templates होते हैं यह यह आपको यहाँ पर show कर रहा है इसके example है जैसे कि gallery हो गया mesh हो गया frame हो गया इतना से आपको कुछ template दिखा रहा है अब जिस भी template को आपको select करना है अपनी पसंद के अनुसार या आपनी और शक्ता के अनुसार तो आप उसको click करेंगे यह देखे आपके सामने उसी template के और color में भी आपको available है अब अलग अलग color से आप create कर सकते हैं तो इसके लिए आपको उस template को select करना है और उसके बाद आपको create पे click करना है तो यह देखे आपका template बन गया है तो यह तो है पहला तरीका आपके powerpoint में template create करने पी आप इसमें दूसरा तरीका क्या है इसके लिए आपको क्या करना है आपने टास्क बर में जाना है और सच पे लिखना है पाउरपइंट तो ये देखे सबसे उपर आपका powerpoint लिखावा आ गया है अब या तो आप enter press कर दीजिए या अपने mouse से powerpoint पे click कर देंगे तो आपका ये powerpoint open हो जाएगा हम इसमें अभी ले रहे हैं blank presentation powerpoint के tools के बारे में जानने से पहले हम उसके interface के बारे में जान लेते हैं इसे हमें ये फायदा मिलता है कि जब हमें इन tools का इस्तमाल करना हो तो हमें पता होगा कि कौन सा tools कहां पर है तो इस screen में सबसे पहले आपको जो नज़र आ रहा है वो है उपर आपका title bar टाइटल बार में आपको आपकी फायल का नाम दिखाएगा जिस नाम से आपने अपनी फायल सेव कर गया वो आपको टाइटल बार में नज़र आएगी उसके बाद अगर हम left से जाते हैं तो हमारे सामने ये है आपका विक एक्सल टूर बार में वो टूर्स आते हैं जिनका ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग इस्तमाल करते हैं अपने पावर पाइंट में तो जैसे वो है आपके से बटन अन्डू बटन रीडू बटन और आपकी स्लाइड को रन कराने के लिए बटन इसके लाबा इसमें आप और टूर्स एड़ भी कर सकते हैं आप इधर यह ऐरो देख रहे हैं आपको यहाँ पर और सारे टूर्स नजर आ जाएंगे तो आप इसे अपनी आवर्शक्त के अनुसार एड़ और रिमूब कर सकते हैं अगर आपको कोई टूल नहीं चाहिए तो आप यहाँ पर सिंपल क्लिक करेंगे तो आपको तूल वहाँ से अट जाएगा और आपको अगर तूल एड़ करना है अपनी आवर्शक्ता अनुसार को आप उसे यह पर लिग कर सकते ह यहां पर उपन का यह बटन बना हुआ गया उसके बाद नीचे आपका यह है रिबन तो इसमें देखिए अलग लग टैप्स नजरा रहे हैं आपको पहला आपका फाइल टैप फिर होम टैप इंसर्ट डिजाइन एनिमेशन स्लाइड शो आधी और हर टैप के अंदर अपने ब डिजाइन में हैं आपके थींज वेरियेंट्स कस्टमाइज डिजाइनर तो इस तरह से हर एक टैप में उसके अपने अलग ब्लॉक्स होते हैं और उन ब्लॉक्स के अंदर अपने तोल्स होते हैं और बाइड डिपॉल्ट आप जब भी अपना पावर्पेंट ओपन करेंग राइट साइड में आते हैं तो राइट साइड में हमारे पास राइट साइड में तो हमारे पास आएगा रिबन डिस्प्ले ऑप्शन आप इसके क्लिक करेंगे तो देखेंगे आपके पास इसमें पीन आप्शन आ रहे हैं अगर आप पहला ऑप्शन करते हैं यह है आपका सारे टूल्स और टैब्स आपके सामने आगाए यानि कि अन्हाइड हो गए पर जब भी आप बाहर कहीं पर अपनी प्रेजनेटेशन पर और जब क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यह दुबारे से चीने हाइड हो जाएंगी तो पहले ऑप्षिन का इसलिए होता है इसके ब अंदर जितने भी ब्लॉक्स और टूल्स हों आपको नहीं दिख रहे हैं तो उसके लिए आप क्या करना पड़ेगा जब भी आप किसी टैप को इस्तमाल करना चाहते हैं तो इस टैप क्लिक करेंगे तो आपके जिब्बन बार शो हो जाएगा जिसमें कि आपके ब्लॉक्स और जैसे आप बार क्लिक करेंगे वह फिर से हाइड हो जाएगा तो देखते हैं तीसरा ओप्षिन क्या है तीसरा ओप्षिन है हमारे पास शोट अप्षिन यूज करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके सारे टूल्स सारे टैब्स और उनके अंदर लॉक्स जो भी है वह आ आपका यूज होता है आपके प्रोग्राम को मिनिमाइज करने के लिए आपके पास्ट बार में उसके बाद आपका रिस्टोर बटन रिस्टोर बटन यूज होता है आपके प्रोग्राम को आपकी स्क्रीम पर वापस लाने के लिए और उसके अगला हमारे पास क्लोज बटन जो कि आपके प्रोग्राम को क्लोज करने के लिए समान होता है इसके बाद आप नीचे की तरह लेट साइड में आएंगे तो ये वाला जो हिस्सा है इसके नंबर वन लिखा हुआ है ये है आपका स्लाइड पैन आप जितनी भी स्लाइड अपनी प्रेजनटेशन में प्रेड़ करेंगे वह आपक्ने स्लाइड में ही शोऊ हूगी यह देखे हमारे एक से जिर्फिक आप शयो हो रही है आप यहां पर साया इस लेशीव्स ट्राइड इस इसके लाग आप इस्ट ज्यक्र का एक सिर्फ में जा सकतेरा जब आप इतर के पास एक से ज़्यादा विग file में तो आपके पास एक ऑप्षिन और राइट हो जाता है राइट साइड में आ गया है अगर आपको किसी slide को delete करना हो तो भी आप slide pen में जा कर उस slide को select करके delete key की मदद से उस slide को delete कर सकते हैं इसके बाद अब हम जानते हैं अपने नीचे की स्क्रीम पर क्या है तो यहां पर आ रहे हैं आपके slides इसे हम कहते हैं status bar status bar में आपके जो आ रहा है वो आपको बताएगा कि आप कौन से slide पर working कर रहे हैं और आपने total कितनी slides बना लिए हैं तो यहां पर यह आएगा अगर उसी तरह से हम right की तरफ चलेंगे तो हमारे पास आ रहा है notes तो आप अपनी slides बनाते वे अपनी slides के उपर notes और comments भी लिख सकते हैं पर जब भी आप अपनी slide को run करेंगे तो यह आपके notes और comments आपको नज़र नहीं आएगे उसके बाद views हैं कुछ इनके बारे में इन future में आपको बताऊंगा उसके बाद है आपका zoom tool इस tool का इसमाल आपको अपनी slide को zoom और zoom out करने के लिए कर सकते हैं यह देखे मैं इसे zoom out कर रहा हूं इस पर click करके और इधा से हम zoom in कर रहे हैं उसके बाद आता है आपका hit to window यह जो पूल है इसका इसमाल आप जब करते हैं जैसे कि आपकी screen का size increase हो रहा है आप चाहते हैं कि आपकी एक slide पूरी की पूरी आपको show हो जाए तो इस आप इस पे click करेंगे तो आपकी एक पूरी slide आपको आपकी screen पर नजर आ जाएगी तो आज के लिए इतना ही दोस्तों आपकी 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 आपक